Everyone, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेके आई हूँ सर्कुलर plazo की कटिंग और stitching. फुल डिटेल में मैं आज आपको बताने वाली हूँ किस तरीके से सर्कुलर plazo की कटिंग होती है, कौन सी वो इम्पोर्टेंट हम टॉपिक होते हैं, बातें होती हैं जो हमें उसमें यूज करनी चाहिए ताकि हमारे सर्कुलर plazo की कटिंग परफेक्ट आ जाए और उसमें फिनिशिंग आए। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने सवा दो के करीब यहाँ पे फैब्रिक लिया है और इसको हम सबसे पहले फोल्ड कर लेंगे इस तरीके से। अब हमें ये हमारा सिंगल है और इसको हमें इस तरीके से कॉर्नर से फोल्ड कर लेना है। सबसे पहले हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे और उसके बाद हम ऐसे फोल्ड करेंगे इसको अरेब में या फिर तिरछे में इसको हमें फोल्ड करना है। चलिए मैं आपको फोल्ड करके दिखाऊंगी, उसके बाद कैसे कटिंग होगी वो मैं आपको बताऊंगी।
सबसे पहले हम इस तरीके से फैब्रिक को फोल्ड कर देंगे। अरेब में फोल्ड हमें करना है यहाँ पे और मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग मार्जिन के साथ हम यहाँ पे मार्किंग करेंगे, उसके बाद कटिंग करेंगे। इस plazo की लेंथ thirty six and half रहेगी और हिप रहेगी फोर्टी इंच। फोर्टी इंच को हम फोर से डिवाइड करेंगे तो टेन इंच हमारा बचता है, बट एक इंच हम मार्जिन के लिए लेते हैं। stitching में जो फैब्रिक अटैच होता है, स्टिच होता है, उस उसके लिए हमें एक्स्ट्रा फैब्रिक चाहिए होता है। एक इंच हम उसमें जोड़ देंगे तो वो हमारा इलेवन इंच हो जाएगा, ग्यारह इंच हो जाएगा। ग्यारह इंच हमें यहाँ से एक साइड से कट करना पड़ेगा। इस plazo के लिए हमें हिप की मार्किंग सीधे स्ट्रेट नहीं करनी होती है। इस तरीके से राउंड राउंड हम बिल्कुल कॉर्नर से इंची टेप को रखेंगे और इस तरीके से राउंड में मार्किंग करते हुए हम यहाँ से मेज़रमेंट कर लेंगे। यहाँ पे हमारा इलेवन इंच इस तरीके से राउंड में आना चाहिए, तभी हमारी जो परफेक्ट stitching होगी वो आएगी हमारे plazo की। और जो हमारा ओपन वाला हिस्सा है वहाँ से हम आसन की कटिंग करेंगे, मार्किंग करेंगे। आसन हमारा कितना लेना होता है, हिप जितनी भी हमारी रेडी हो गई है उसमें दो इंच प्लस कर देंगे। यहाँ टेन है तो टेन में हम टू इंच ऐड कर देंगे तो ट्वेल्व हो गया। ट्वेल्व इंच पर हम यहाँ पे मार्किंग करेंगे। बट मार्किंग करने से पहले हम एक इंच ऊपर से छोड़ेंगे क्योंकि एक इंच का इलास्टिक हम अलग से अटैच करेंगे फैब्रिक को अटैच करके, इसलिए हम यहाँ पे इलेवन इंच पर मार्किंग कर रहे हैं और एक इंच हमारा एक्स्ट्रा इलास्टिक के लिए चाहिएगा, इसलिए लिया है हमने। और उसके बाद हमें फ्रंट वाला पार्ट है वो हाफ इंच डाउन करना है आसन की साइड से।
ताकि हिप हमारे वो होते हैं, थोड़ा एक्स्ट्रा स्पेस होता है और आसन के साइड हमें कम स्पेस चाहिए। बट जो बैक वाला आसन है उसमें हम ढाई इंच एक्स्ट्रा प्लस करेंगे और फ्रंट वाला हम अलग कट करेंगे आसन और बैक वाला अलग कट करेंगे, क्योंकि अगर हम ढाई या तीन इंच के आसपास एक्स्ट्रा फैब्रिक बैक वाले आसन में दे देते हैं तो बैठने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, बिल्कुल परफेक्ट फिनिशिंग के साथ हमारा आसन स्टिच हो जाता है। और उसके बाद हम लेंथ पर मार्किंग करेंगे, जितनी हमें लेंथ चाहिए है हमारे प्लाजो की उसके अकॉर्डिंग ही हमें मार्किंग करनी है, लेकिन एक इंच हम प्लस ऐड करेंगे। क्यों? क्योंकि हमें नीचे से कुछ फैब्रिक फोल्ड करने के लिए चाहिए। अगर आप फोल्ड करें तो आप एक इंच के आसपास ले सकते हो, अगर आप पीको करोगे तो हाफ इंच भी इनफ रहेगा आपका। और इस तरीके से मार्किंग करने के बाद हम कटिंग करेंगे। बट मार्किंग भी यहाँ पे जो हमारा घेर है सिर्फ ऐसे ही नहीं करनी है, मार्किंग भी हम ऊपर से करेंगे। जो हमारा कॉर्नर है यहाँ से वहाँ तक जिस तरीके से हमने हिप के लिए राउंड शेप में मार्किंग की थी उसी तरीके से हम यहाँ पे भी घेर के लिए भी मार्किंग ऐसे ही राउंड शेप में देंगे। देखिए मार्किंग के अकॉर्डिंग हम कटिंग कर लेंगे। आसन हमें फ्रंट वाला डाउन कट करना है और बैक वाला अप कट करना है, अलग अलग कट करेंगे और उसके बाद घेर की कटिंग कर लेंगे। और जो ये स्पेस बच गया है हमारा वहाँ पे हम एक्स्ट्रा फैब्रिक लगाकर अटैच कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से। उसके बाद हमें आसन की stitching करनी है। यहाँ पे हम आसन की गुम सिलाई लगा रहे हैं। एक साइड से फैब्रिक को आसन को हाफ बाहर निकालते हुए दूसरी साइड के आसन के ऊपर इस तरीके से रखेंगे और stitching कर देंगे। जहाँ से राउंड शेप आएगा वहाँ से हम दो छोटे-छोटे कट लगा देंगे और उसको दबा देंगे। जिस साइड से हमने इसको दबाया है ठीक उसी साइड हम फिर से दबाएंगे। कॉर्नर कॉर्नर के ऊपर हम stitching करते जाएंगे। ये हमारे आसन की गुम सिलाई हो जाएगी। सेम उसी तरीके से हम बैक वाले आसन की भी stitching कर लेंगे। और उसके बाद जो हमारा घेर के लिए फैब्रिक कम रह गया था वहाँ पे जॉइंट लगा लेंगे, जोड़ लगा लेंगे और उसके बाद लुक कुछ इस तरीके से आएगा। यहाँ पे सिर्फ थ्री स्टेप और करने हमें। सेंटर वाली stitching लाइन लगानी है और घेर को फोल्ड करना है बारीक बारीक, या फिर पीको भी लगा सकते हो आप, इस तरीके से फोल्ड भी कर सकते हो। और उसके बाद इलास्टिक की stitching होती है, उसको अलग से फैब्रिक कट करना है फोर, फोर इंच के आसपास और उसको ऊपर स्टिच कर देना है इलास्टिक को। ये वाला जो फुल tutorial है मैंने पहले दो बार यहाँ पे शेयर कर चुकी हूँ। अगर आपको फुल डिटेल में देखना है तो आपको वो वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। ये देखिए फ्रंट वाला जो हमारा आसन है वो थोड़ा डाउन रहेगा और बैक वाला अप रहेगा। इस तरीके से हमारे सर्कुलर plazo की stitching हो जाएगी। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।